नमस्कार, मैं हूं नेहा वर्मा और आप देख रहे हैं Samachar Express. छत्तीसगढ़ बुलेटिन में आज छत्तीसगढ़ से जुड़ी सात घटनाएं हैं। नगरपालिका क्षेत्र में 27 जुलाई से 2 अगस्त तक रहेगा पूरी तरह से लॉकडाउन। व्यापार को बढ़ाना है तो ऐसे उत्पाद चुने जिनकी बाजार में है काफी मांग। गौरेला पेंड्रा मरवाही में 55 वर्षीय बुजुर्ग पर अज्ञात हमलावरों ने चलाई गोली। कोसीर बंधवा तालाबों का अस्तित्व खतरे में, सफाई के लिए मैदान में उतरी युवा टीम। बलरामपुर जिले में भारी बारिश से एक घर हुआ जमींदोज। सरकारी नौकरी लगाने के नाम पर महिला अधिकारी पर लगे लाखों की ठगी के आरोप व टीआई के खिलाफ उन्हीं के थाने में शिकायत दर्ज। चलिए अब आपको सभी खबरें दिखाते हैं विस्तार से। छत्तीसगढ़ के नारायणपुर जिले में कोरोना संक्रमण को बढ़ने से रोकने के लिए कदम उठाया गया है। आपको बता दें कि नगरपालिका क्षेत्र में संक्रमण से बचाव एवं स्वास्थ्यगत आपातकालीन स्थिति को नियंत्रण में रखने के लिए 27 जुलाई से 2 अगस्त तक लॉकडाउन रहेगा। कलेक्टर अभिजीत सिंह ने यह आदेश जारी किए हैं। आदेश में लोगों से कहा गया है कि लॉकडाउन अवधि में अति आवश्यक गतिविधियों को छोड़कर अन्य सभी गतिविधियों पर रोक लगा दी गई है। आदेश के अनुसार कोरोना संक्रमण के प्रसार को रोकने के लिए सामाजिक अलगाव का पालन करना आवश्यक हो गया है, जिसे देखते हुए शहरी क्षेत्रों में यह लॉकडाउन किया जा रहा है। आदेश में नगरपालिका नारायणपुर क्षेत्र में समस्त सार्वजनिक परिवहन सेवाएं, जिसमें निजी बसें, टैक्सी, ऑटो रिक्शा इत्यादि शामिल हैं, परिचालक को तत्काल प्रभाव से बंद किया गया है। केवल इमरजेंसी मेडिकल सेवा वाले व्यक्तियों को वाहन द्वारा आवागमन की अनुमति रहेगी। अनुमति प्राप्त गतिविधियों को छोड़कर अन्य समस्त दुकानें, व्यावसायिक प्रतिष्ठान, गोदाम, हॉट बाजार संपूर्ण गतिविधियां बंद रहेंगी। चिकन, मटन, मछली के विक्रय प्रतिबंध रहेगा। बाहर निकलने पर फिजिकल डिस्टेंसिंग एवं मास्क पहनने संबंधी शासन के दिशा निर्देशों का अनुपालन करना अनिवार्य होगा। किसी भी स्थिति में दो से अधिक व्यक्तियों को घर से बाहर जाने से प्रतिबंधित किया जाएगा। सभी विद्यालय, महाविद्यालय, शैक्षणिक ट्रेनिंग, कोचिंग संस्थान बंद रहेंगे, परंतु ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग की अनुमति होगी। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, व्यायामशाला, स्टेडियम, खेल परिसर, सार्वजनिक park, cinema hall, theatre, auditorium, सभागृह और इस प्रकार के स्थान आम जनता के लिए पूर्णतः बंद रहेंगे। सभी धार्मिक, सांस्कृतिक एवं पर्यटन स्थल आम जनता के लिए पूर्णतः बंद रहेंगे। सभी सामाजिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक, धार्मिक गतिविधियां, रैली एवं अन्य सामाजिक आयोजन पर प्रतिबंध रहेगा। अनावश्यक अपने घरों से बाहर निकलना प्रतिबंधित किया गया है।
नारायणपुर से संवाददाता गेंदलाल मरकाम की रिपोर्ट। अब अगली खबर की ओर रुख करते हैं। अगली खबर छत्तीसगढ़ के दुर्ग भिलाई से है, जहां जिला पंचायत सीईओ एस आलोक ने विभिन्न ग्राम पंचायतों का निरीक्षण किया। आपको बता दें कि सीईओ ने जनपद पंचायत दुर्ग के ग्राम पंचायत अरसनारा, बोड़ेगांव, रवेलीडीह और नदकट्टी ग्राम पंचायत का आकस्मिक निरीक्षण किया। वहीं उन्होंने नरवा, गरवा, घुरवा, बाड़ी योजना के अंतर्गत ग्राम पंचायतों की गुणवत्ता एवं रखरखाव की जानकारी ली। साथ ही उन्होंने गोधन न्याय योजना के क्रियान्वयन की भी मॉनिटरिंग की। सीईओ को बोड़े गांव की स्वयं सहायता समूह की महिलाओं ने झूमर, मोमबत्ती, कैंडल, राखी जैसे उत्पाद भी दिखाए। सीईओ ने इसकी प्रशंसा की। उन्होंने कहा कि अपने लाभ का दायरा बढ़ाना है तो उत्पादों के वैधव्य को बढ़ाना होगा। सबसे पहले ऐसे उत्पाद चुने जिनकी मांग बाजार में काफी अधिक है। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने छत्तीसगढ़ के पाटन में गोधन न्याय योजना के क्रियान्वयन के अवसर पर गोठानों में रोजगार ठोर के रूप में ग्रामीण आजीविका केंद्र स्थापित करने की घोषणा की थी। इसका उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में ऐसे उत्पादों का निर्माण आरंभ करना भी था जो अभी तक शहरों से आते थे और जिन्हें थोड़े प्रशिक्षण के पश्चात और अपनी हुनरमंदी से ग्रामीण महिलाएं भी बना सकती हैं। खुशी की बात यह है कि जिले में ऐसे प्रयोग अधिकाधिक गोठानों में एवं ग्राम पंचायतों में हो रहे हैं। बताते चले कि आज जिला पंचायत सीईओ एस आलोक ने विभिन्न ग्राम पंचायतों का निरीक्षण किया। यहां उन्होंने गोधन न्याय योजना के क्रियान्वयन की भी मॉनिटरिंग की। सीईओ को बोरेगांव की स्वयं सहायता समूह की महिलाओं ने झूमर, मोमबत्ती, कैंडल आदि दिखाए। रवेली डे की ज्योति स्वयं सहायता समूह की महिलाओं ने पापड़, बड़ी, अचार जैसे उत्पाद सीईओ को दिखाए। सीईओ ने कहा कि बाजार में जो ब्रांडेड अचार या खाद्य सामग्री आती है उसका एक ही तरह का स्वाद होता है और वे महंगे भी होते हैं, क्योंकि उद्योग से ग्राहक तक पहुंचने में बहुत सा चैनल होता है, इस वजह से इसकी कीमत बढ़ जाती है। ऐसे में यदि आप लोग अलग तरह से चीज़ों को बनाएं, इसकी गुणवत्ता पर मेहनत करें और नानी दादी के द्वारा सीखे नुस्खों पर काम करें, खाद्य सामग्री बनाएं, तो आप लाजवाब चीज़ बनाएंगे ही और आपके लिए बड़ा बाजार बन जाएगा। साथ ही समझाइश दी गई कि गोधन न्याय योजना के अंतर्गत प्रत्येक गोठान समितियों द्वारा गोबर का क्रय किया जाना है, जिसके लिए किसानों को प्रोत्साहित करें कि अधिक से अधिक मात्रा में गोबर इकट्ठा करें। राज्य सरकार द्वारा प्राप्त निर्देशानुसार गोठान समिति के लिए पशुपालक अथवा गोधन मित्र सखी अथवा स्वयं सहायता समूह को बैंक के खाते के माध्यम से भुगतान किया जाएगा। उन्होंने कहा कि गोधन न्याय योजना को प्रोत्साहित करने की दृष्टि से गोधन न्याय योजना में समस्त खातों का संचालन सहकारी बैंक के माध्यम से किया जाएगा।
दुर्ग भिलई से संवाददाता राजेंद्र गाड़े व धनंजय वर्मा की रिपोर्ट। अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ के गौरेला पेंड्रा मरवाही में जमीनी विवाद को लेकर बाइक सवार तकरीबन 55 वर्षीय बुजुर्गों पर अज्ञात हमलावर ने गोली चला दी, जिससे गंभीर रूप में घायल बाबूलाल राठौड़ को जिला चिकित्सालय गौरेला पेंड्रा मरवाही लाया गया, जहां उन्हें के हालात गंभीर होने के कारण उन्हें बिलासपुर सिम्स रेफर कर दिया गया। आपको बता दें कि गोरेला पुलिस के द्वारा मामला दर्ज किया गया है एवं आरोपी की जांच पड़ताल की जा रही है। दरअसल मामला गोरेला थाना क्षेत्र के अंतर्गत लालपुर के बाइक सवार बाबूलाल अपने दूसरे खेत गुम्मा टोला की ओर जा रहे थे। अचानक एहसास हुआ कि सीने में दाहिने ओर कुछ तकलीफ हो रही है। गाड़ी रोककर जब उन्होंने देखा तो खून बह रहा था और तुरंत उनके सहयोगियों ने उन्हें अस्पताल में दाखिल करवाया। गौरेला पेंड्रा मरवाही से संवाददाता संतोष नामदेव की रिपोर्ट। अब चलते हैं अगली खबर की ओर। अगली खबर है छत्तीसगढ़ के सारंगढ़ से। छत्तीसगढ़ के सारंगढ़ तहसील के कोसीर बंधवा के तालाब रायगढ़ जिले के सबसे बड़े तालाबों के रूप में जाने जाते हैं, जो केवल लगभग छप्पन एकड़ क्षेत्रफल में फैले हुए हैं, परंतु आज कोसीर बंधवा तालाब में पैदल चल पाना मुश्किल हो गया है। आपको बता दें कि बंधवा तालाब कोसीर सहित आसपास के सभी गांवों के लिए महत्वपूर्ण तथा उपयोगी है। आज भी लोग नहाने व खाना बनाने के लिए इस तालाब के पानी का ही उपयोग करते हैं। वहीं तालाब जाने का रास्ता अब पूरी तरह से गंदगी से भरा हुआ है। आसपास के लोग अपने घरों का कचरा तालाबों में डाल रहे हैं। दिनों दिन तालाब की स्थिति बद से बदतर होती जा रही है। यहाँ तक कि लोगों के घरों में शौचालय निर्माण हो जाने के बाद भी लोग इस तालाब को उपयोग शौचालय के लिए कर रहे हैं, जिससे जल संक्रमण के साथ साथ अन्य बीमारियां उत्पन्न होने की संभावनाएं बढ़ जाती है। जिसको देखते हुए आज कोसीर युवा टीम के युवाओं ने तालाब को स्वच्छ बनाने के लिए रास्तों पर लगे हुए पेड़ पौधों को साफ कर खरपतवार नाशक दवा का छिड़काव किया। युवाओं के द्वारा किया गया कार्य सराहनीय है, क्योंकि इसके साथ ही कहीं ना कहीं आसपास के लोगों और ग्राम पंचायत को भी अपनी जिम्मेदारी और प्रबलता से दिखानी होगी तथा समय समय पर तालाबों की सफाई करानी होगी, जिससे तालाबों को सुरक्षित और उसकी उपयोगिता बनी रहे। रायगढ़ सारंगढ़ से संवाददाता श्याम कुमार पटेल की रिपोर्ट। अब आगे बढ़ते हैं छत्तीसगढ़ के बलरामपुर की अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ के बलरामपुर जिले में भारी बारिश से एक घर जमींदोज हो गया। दरअसल यह मामला बलरामपुर जिले के रघुनाथ नगर थाना के अंतर्गत ग्राम पंचायत हरिगरवा का है। पिछले कई महीनों से भारी बारिश होने के कारण जमीन की सतह गीली हो गई है, जिस कारण यह हादसा हुआ। घर में रह रहे निवासी बलाकात अंसारी व आसपास के ग्रामीण निवासी ने बताया कि बीती रात तीन बजे यह हादसा हुआ है।
जिस वक्त यह हादसा हुआ उस वक्त उस घर के अंदर बकरियां मौजूद थी। उसी के बगल में उनका पूरा परिवार सो रहा था। बकरियों को किसी भी तरह वहां से बाहर निकाला गया। बकरियों को भी मामूली चोटें आई हैं। दरअसल उनका परिवार कई वर्षों से वहां निवास करता है और उनके पास उसके अलावा कोई दूसरा मकान भी नहीं है। प्रशासन के मुआवजे की मांग की है ताकि वह दूसरा मकान बनाकर अपना आगे का जीवन यापन सुचारू रूप से कर सके। बलरामपुर से संवाददाता अजय कुशवाहा की रिपोर्ट।
क्या नाम है आपका?
बलाकत अंसारी।
अच्छा आपका जो ये घर ढह गया है मतलब ये कैसे कैसे हुआ ये पूरा मामला?
हाँ। ये आज रात को मतलब अढ़ाई तीन बजे के लगभग रात को भारी बारिश के कारण गिर गया है।
हम्म
इसमें बकरी थी, मेरा बकरी भी दब गई है, पैर टूट गया है उसका।
हम्म हम्म।
और मतलब
तो यहाँ निवास कब से कर रहे हैं आप?
निवास हम बहुत पहले से कर रहे हैं। हम तेरह वार्ड के, तेरह वार्ड के क्रमांक के हम निवासी हैं यहाँ के मतलब बहुत पहले से रहता हूँ।
तो आप पंचायत शासन प्रशासन से क्या उम्मीद रखते हैं?
पंचायत से हम उम्मीद रखता हूँ कि भाई मेरे को कुछ मुआवजा दे जब मैं हम फिर अपना घर गृहस्थी बसा सकूँ।
अब रुक करते हैं अगली खबर की ओर। महिला एवं बाल विकास विभाग में पदस्थ जिले के तत्कालीन महिला पर्यवेक्षक का वीडियो सोशल मीडिया में वायरल हो रहा है। इससे जिले में हड़कंप मच गया है। वायरल वीडियो में लोग दावा कर रहे हैं कि महिला अधिकारी ने लोगों से सरकारी नौकरी लगाने के नाम पर लाखों रुपए की ठगी की है। इस मामले में स्थानीय नेताओं के भी शामिल होने की चर्चा है। पीड़ितों ने छत्तीसगढ़ के बलौदा बाजार के कोतवाली थाने में महिला अधिकारी के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई है। फिलहाल पुलिस ने आरोपी अधिकारी के खिलाफ मामला दर्ज नहीं किया है। जांच के बाद आगे की कार्यवाही करने की बात कही गई है। पीड़ितों ने आरोप लगाया है कि जिला में पदस्थ तत्कालीन महिला पर्यवेक्षक मेवा चोपड़ा ने आंगनवाड़ी कार्यकर्ता एवं अन्य विभाग में नौकरी लगाने के नाम पर लाखों रुपए की ठगी की है। शिकायत में कहा गया है कि पर्यवेक्षक चोपड़ा ने अपनी पदस्थापना के दौरान ही नौकरी लगाने के नाम पर भारी भरकम रुपए ली है, जिसका किसी ने वीडियो भी बना लिया है, जो अब तेजी से वायरल हो रहा है। लोग अधिकारी के खिलाफ कड़ी कार्यवाही की बात भी कह रहे हैं। पीड़ितों ने बताया कि आरोपी महिला अधिकारी ने कई लोगों से लाखों रुपए लिए लिए और किसी को नौकरी भी नहीं लगवाया। बता दें कि आरोपी महिला अधिकारी का बलौदा बाजार जिले से सुकमा ट्रांसफर हो गया है, लेकिन उन्होंने वहां ज्वाइनिंग नहीं ली है। इस वजह से विभाग ने उन्हें निलंबित कर दिया है। अभी महिला अधिकारी रायपुर में होने की बात कह रही हैं। जानकारी के मुताबिक लाखों रुपए की ठगी के इस मामले में कुछ स्थानीय नेताओं के भी मिलीभगत होने की बात सामने आई है। बताया जा रहा है कि आरोपी अधिकारी ने कुछ लोगों के रुपए भी वापस किए हैं।
कोतवाली निरीक्षक विजय चौधरी ने बताया कि थाने में तीन साल पहले जिले में पदस्थ महिला बाल एवं विकास के पर्यवेक्षक मेवा चोपड़ा के खिलाफ शिकायत दर्ज आई है। अधिकारी पर नौकरी के नाम पर लाखों रुपए ठगी करने का आरोप लगाया गया है। इस संबंध में शिकायतकर्ता से पुख्ते सबूत लिए जा रहे हैं। जांच के बाद अग्रिम कार्यवाही की जाएगी। चौधरी ने बताया कि अभी तक 18 लोगों ने थाने में शिकायत की है, जिनका बयान दर्ज किया गया है। छत्तीसगढ़ से स्टेट हेड प्रणय अग्रवाल की रिपोर्ट। अब बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। छत्तीसगढ़ के खमारडीही में टीआई के खिलाफ उन्हीं के थाने में शिकायत दर्ज की गई। यह शिकायत पत्रकारों द्वारा की गई है। आपको बता दें कि राजधानी के पत्रकार हेमंत शर्मा के खिलाफ खम्हाराडीह थाने में धारा 155 के तहत शिकायत दर्ज की गई थी। बता दें कि पत्रकार हेमंत शर्मा ने टीआई के द्वारा की गई शिकायत में एक खबर बनाई थी, जिसमें कहा गया था कि 23 जुलाई की रात खमाराडीह थाना इलाके के स्टील कॉलोनी के मुख्य द्वार के बाहर एक फ्लैट में बर्थडे पार्टी का आयोजन किया गया था। बताया गया कि यहाँ रहने वाली एक युवती का आज जन्मदिन था। फ्लैट में युवकों को देखकर कॉलोनी के किसी व्यक्ति ने पुलिस को इसकी शिकायत दे दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने चार युवतियों और पांच युवकों को गिरफ्तार कर लिया, उन्हें थाने में बंद कर दिया। गिरफ्तार किए गए सभी युवाओं के ऊपर पुलिस ने धारा एक सौ इक्यावन के तहत कार्रवाई की थी। इस खबर में हेमंत शर्मा ने फ्लैट से गिरफ्तार किए गए युवाओं के ऊपर पुलिस द्वारा की गई कार्रवाई को लेकर सवाल उठाया था, जिसके बाद 25 जुलाई को वो लड़कियां थाने पहुंची थी और खबर को लेकर हेमंत शर्मा के खिलाफ पुलिस को आवेदन दिया था, जिस पर पुलिस ने धारा 155 के तहत पावती काट को के दी थी, जिसमें उन्हें कोर्ट जाने की सलाह भी दी गई थी। जब इस पूरे मामले में थाना प्रभारी ममता अली शर्मा से चर्चा की गई तो ममता अली ने कहा कि उन्हें जो अच्छा लगा वो उन्होंने किया, आपको यहाँ मेरी शिकायत करनी है वहां कीजिए। पत्रकारों के सवालों का सही जवाब थाना प्रभारी नहीं दे पा रही थी। ममता अली शर्मा के जवाब से नाराज पत्रकारों ने तय किया कि ममता अली शर्मा की शिकायत उन्हीं के थाना में की जाए। पत्रकार हेमंत शर्मा ने कहा कि इस पूरे घटनाक्रम से उनकी छवि धूमिल हुई है, वे मानसिक रूप से व्यथित हैं। उन्होंने भी आपराधिक मानहानि का केस करने थाना प्रभारी के खिलाफ उनकी शिकायत उन्हीं के थाने में की। पत्रकारों ने गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू से मुलाकात कर इस पूरे प्रकरण से उन्हें अवगत करवाया। पत्रकारों की शिकायत पर संज्ञान लेते हुए गृह मंत्री ने तत्काल एसएसपी अजय यादव से बात की और इस मामले में उन्हें उचित कार्रवाई के निर्देश भी दिए। वहीं एसएसपी ने कहा कि जिस तरह का वाक्य आप लोग बता रहे हैं उस पूरे प्रकरण में वह मानते हैं कि पत्रकारों के साथ पुलिस वालों का व्यवहार अनुचित नहीं होना चाहिए।
जैसा कि थाना प्रभारी का व्यवहार इस घटनाक्रम में नजर आ रहा है, इस पूरे प्रकरण की जांच होगी और जांच के बाद कार्यवाही की जाएगी। भविष्य में किसी भी पत्रकार के साथ ऐसा वाक्य ना हो, इसकी ओर ध्यान दिया जाएगा। सभी थानों को निर्देशित कर दिया गया है। छत्तीसगढ़ से स्टेट हेड प्रणय अग्रवाल की रिपोर्ट।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.